बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब यहाँ पे हमारे पास तीन जो है वो बड़ी इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज़ हैं। एक को जो है हम एरर कहते हैं, ठीक है, एक को हम जो है वो Residual कहते हैं और एक को हम जो है वो Bias कहते हैं, ठीक है। अब डेफिनेटली जब ऑन द स्पॉट आपको कहते हैं कि डिफरेंशिएट बिटवीन देम, तो फिर वहाँ पे इनके दरमियान फ़र्क करना मुश्किल होता है। तो मैं आपको आसान सा एक कुलिया बताता हूँ जिसके थ्रू जो है आप इन तीनों को बड़ा इजीली जो है वो एक्सप्लेन भी कर सकेंगे और बड़े बेहतर अंदाज में आप इसको एक्सप्लेन कर सकेंगे। अच्छा, आसानी के लिए ऑब्जर्व वैल्यू को मैं ले लेता हूँ। देखिए, जो हम सैंपल से जो हम कैलकुलेशंस करते हैं तो उसका मतलब है हम ऑब्जर्व कर रहे हैं, ठीक है, तो उसको हम ऑब्जर्व वैल्यू कहते हैं। फ़र्ज़ करें हम इसको एक्स बार समझ लेते हैं कि हमने एक्स बार को ऑब्जर्व किया, ठीक है। ट्रू वैल्यू डेफिनेटली अगर आप पॉपुलेशन से रिजल्ट लेंगे तो फिर उसको हम ट्रू वैल्यू कहेंगे, तो हम यहाँ पे इसको म्यू समझ लेते हैं। क्या समझ लेते हैं? म्यू। ये हमारे पास एक्स बार ठहरा, ये हमारे पास म्यू ठहरा, और एस्टिमेटेड वैल्यू का मतलब जब हम एस्टिमेशंस करते हैं, यानी अगर हम और एस्टिमेशन में हम क्या इस्तेमाल करते हैं, एस्टिमेटर इस्तेमाल करते हैं ना, क्योंकि एक्सपेक्टेशन जब हम लेते हैं या जब हम एस्टिमेट करते हैं तो हम सैंपल रिजल्ट्स को ही एस्टिमेट करते हैं, तो यहाँ पे एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स बार आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपके पास एक्स बार आ गया, ये आपके पास म्यू आ गया और ये आपके पास एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स बार आ गया। अब आपका काम आसान हो जाएगा। अगर हम एक्स बार माइनस म्यू करेंगे, ठीक है, यानी एस्टिमेटर माइनस पैरामीटर या observed value minus the true value, तो उस पर उसको हम क्या कहेंगे, उसको हम एरर भी कहते हैं और इसी कंसेप्ट को हम सैम्पलिंग एरर के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। अगर हम expected value minus true value ले लें, यानी expectation of X bar minus mu ले लें, तो फिर उसको हम क्या कहते हैं, Bias कहते हैं। अमाउंट ऑफ Bias भी आप इसको कह सकते हैं। और यहाँ यहाँ पर आते हैं हम तीसरे कंसेप्ट की जानिब। अगर हम X bar minus expectation of X bar ले लेंगे तो फिर इसको हम Residual कहेंगे, ठीक है। तो ये काफ़ी आसान सी टर्मिनोलॉजीज हैं, आपने इसको लर्न करना है अपनी फिंगर टिप्स पे, किसी किस्म की कंफ्यूजन जो है वो आपने जो है वो उसको शामिल नहीं करना। तो I expect कि आप इस कंसेप्ट को समझ गए होंगे।